हेलो माय डियर फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel SBSV Academy में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करते हैं consumer electronics के लेसन फोर के बारे में। तो दोस्तों, consumer electronics में लेसन फोर है हमारा इंट्रोडक्शन टू टीवी कम्युनिकेशन। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे consumer electronics के lesson four introduction to TV communication के बारे में। चलिए दोस्तों, तो हम शुरू करते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों, हमारा लेसन फोर है टेलीविज़न संचार का परिचय, इंट्रोडक्शन टू टेलीविज़न कम्युनिकेशन। तो दोस्तों, इस लेसन में सबसे पहले हम बात करते हैं स्कैनिंग की। स्कैनिंग किसे कहते हैं, स्कैनिंग क्या होता है? तो दोस्तों, इसमें कहा गया है स्कैनिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जो टेलीविज़न पद्धति में दृश्यों को पढ़ने के लिए अपनाई जाती है। जो स्कैनिंग है वो इस प्रकार की प्रक्रिया है कि जो टेलीविज़न पद्धति में दृश्यों को, जो दृश्य आते हैं उनको पढ़ने के लिए अपनाई जाती है। स्कैनिंग प्रक्रिया किसी पृष्ठ को पढ़ने के समान ही है। जो स्कैनिंग प्रक्रिया है वो किसी पृष्ठ को पढ़ने के ही समान है, जिसमें टेलीविज़न कैमरे के अंदर इमेज प्लेट पर उत्पन्न चार्ज इमेज को एक इलेक्ट्रॉन बीम को क्रमिक ढंग से बाएं से दाएं तथा ऊपर से नीचे गति कराकर वैद्युत सिग्नल में परिवर्तित किया जाता है। और दोस्तों, इसमें आगे कहा गया है स्कैनिंग की क्रिया ट्रांसमीटर पर कैमरा ट्यूब के अंदर इमेज को पिक्चर एलिमेंट में विभाजित करने हेतु तथा रिसीवर में पिक्चर ट्यूब पर पिक्चर के रिजेसेंबल करके उसके पुनरुत्पादन के लिए की जाती है। दोस्तों, इसमें कहा गया है स्कैनिंग की क्रिया ट्रांसमीटर पर कैमरा ट्यूब के अंदर, जो कैमरा ट्यूब होता है उसके अंदर इमेज को पिक्चर एलिमेंट में, जो इमेज है उसको पिक्चर एलिमेंट में विभाजित करने हेतु तथा रिसीवर में पिक्चर ट्यूब पर पिक्चर के रिजेंबल करके उसके पुनरुत्पादन के लिए की जाती है। और दोस्तों, इसमें आगे कहा गया है पिक्चर ट्यूब पर डिस्टॉर्शनलेस पिक्चर उत्पन्न करने के लिए पिक्चर ट्यूब पर स्कैनिंग, कैमरा ट्यूब पर स्कैनिंग के पूर्णतया एक समान तथा सिंक्रोनिज्म में होनी चाहिए। इसमें कहा गया है पिक्चर ट्यूब में डिस्टॉर्शनलेस पिक्चर उत्पन्न करने के लिए, जो जिसमें मतलब डिस्टॉर्शन ना हो, पिक्चर उत्पन्न करने के लिए पिक्चर ट्यूब पर स्कैनिंग, कैमरा ट्यूब पर स्कैनिंग के पूर्णतः एक समान तथा सिंक्रोनिज्म में होनी चाहिए। इसके लिए सिंक पल्सेज यूज की जाती हैं, जिनकी सहायता से पिक्चर ट्यूब के स्क्रीन पर उत्पन्न इमेज कैमरा ट्यूब के स्क्रीन पर निर्मित पिक्चर एलिमेंट्स की सापेक्ष स्थिति के समान होती है। अब दोस्तों हम बात करेंगे कैमरा या पिकअप युक्तियाँ, कैमरा पिकअप डिवाइसेज। दोस्तों इसमें कहा गया है कैमरा या पिकअप युक्तियाँ ऑप्टिकल इमेज को वैद्युत सिग्नल में कन्वर्ट करती हैं। जो कैमरा या पिकअप युक्तियाँ होती हैं या डिवाइसेज होती हैं वो ऑप्टिकल इमेज को वैद्युत सिग्नल में कन्वर्ट कर देती हैं। वह पिक्चर या सीन जिसको टेलीवाइज एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना, टेलीवाइज का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना। दोस्तों इसमें कहा गया है वह पिक्चर या सीन जिसको टेलीवाइज किया जाना है, मतलब जिसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना है, को एक लेंस सिस्टम द्वारा एक फोटो सेंसिटिव टारगेट पर फोकस किया जाता है। और आगे कहा गया है यह फोटो सेंसिटिव टारगेट प्रकाश संवेदनशील पदार्थ कैमरा पिकअप ट्यूब की फेस प्लेट के नज़दीक होता है तथा इस पर एक एक्यूरेट इमेज बन जाती है। अब दोस्तों इसमें आगे कहा गया है टारगेट प्लेट की सरफेस जो सतह होती है large number of elementary areas, अर्थात बहुत सारे छोटे-छोटे एरियाज जो टारगेट प्लेट की सरफेस या सतह होती है वो लार्ज नंबर ऑफ एलिमेंट मतलब बहुत सारे छोटे-छोटे एरियाज द्वारा बनी एक जालीनुमा आकार की होती है। चूंकि यह सरफेस फोटोसेंसिटिव है, अतः प्रत्येक छोटे से एरिया की इलेक्ट्रिकल स्टेट किसी पार्टिकुलर मोमेंट पर पड़ने प्रकाश की तीव्रता पर निर्भर करती है। और आगे कहा गया है बीम द्वारा इमेज को हॉरिजॉन्टली स्कैन करने के लिए हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन कॉइल द्वारा मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न की जाती है। इन कॉइल्स के डिफ्लेक्शन हेतु आवश्यक स्वटूथ करंट प्रदान किया जाता है। जो कॉइल्स होती हैं कॉइल्स के डिफ्लेक्शन हेतु आवश्यक स्वटूथ करंट प्रदान किया जाता है। इसके साथ साथ हॉरिजॉन्टल लाइन के बाद बीम वर्टिकली डाउनवर्ड प्रोसीड करती है, जिसके लिए vertical deflection coil magnetic field उत्पन्न करती है। और दोस्तों इसमें आगे कहा गया है इन कॉयल को भी आवश्यक सटूथ करंट अप्लाई किया जाता है। जो कॉयल होती हैं इनके लिए भी आवश्यक सटूथ करंट अप्लाई किया जाता है। यह स्कैनिंग प्रक्रिया बार-बार फास्ट स्पीड से रिपीट की जाती है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके डायग्राम के बारे में। दोस्तों ये जो डायग्राम है वो basics of a camera tube, जो ये डायग्राम है वो है कैमरा ट्यूब का। दोस्तों इस डायग्राम में देखिए यहाँ पर जो सीन होती है, ये सीन, ये इमेज सिलेक्शन, ठीक है दोस्तों, ये जो है टारगेट मेश और ये जो है ये है फोटो सेंसिटिव टारगेट। और दोस्तों ये जो इधर है स्कैनिंग बीम और ये इलेक्ट्रॉन गन। तो दोस्तों ये हो गया हमारा डायग्राम कैमरा ट्यूब का। दोस्तों अब हम बात करते हैं वीडियो सिग्नल। वीडियो सिग्नल क्या होता है? तो दोस्तों इसमें कहा गया है टीवी कैमरा ट्यूब सर्किट से प्राप्त time varying electrical signal voltage जो कि इमेज की ब्राइटनेस इंफॉर्मेशन का स्पेस डिस्ट्रीब्यूशन रिप्रेजेंट करती है, वीडियो सिग्नल या पिक्चर सिग्नल कहलाता है। दोस्तों इसमें कहा गया है टीवी कैमरा ट्यूब सर्किट से प्राप्त time varying electrical signal voltage, जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल वोल्टेज होता है जो कि इमेज की ब्राइटनेस इंफॉर्मेशन का स्पेस डिस्ट्रीब्यूशन रिप्रेजेंट करती है, वीडियो सिग्नल या पिक्चर सिग्नल कहलाती है। और दोस्तों इसमें आगे कहा गया है इस सिग्नल में उपस्थित आवृत्तियाँ स्कैनिंग स्पीड तथा इमेज की ब्राइटनेस की वेरिएशन पर डिपेंड करती हैं। दोस्तों इसमें कहा गया है इस सिग्नल में उपस्थित आवृत्तियाँ जो फ्रिक्वेंसी होती हैं स्कैनिंग स्पीड तथा इमेज की ब्राइटनेस की वेरिएशन पर डिपेंड करती हैं। और दोस्तों इसमें आगे कहा गया है टेलीविज़न सिस्टम की स्कैनिंग स्पीड अत्यंत तीव्र होती है। जो टेलीविज़न सिस्टम होता है उसकी स्कैनिंग स्पीड अत्यंत तीव्र होती है तथा सिग्नल टाइम के रिस्पेक्ट में बहुत तेज़ी से चेंज होती है। और दोस्तों इसमें कहा गया है सिग्नल में पिक्चर इंफॉर्मेशन के साथ-साथ सिंक्रोनाइजिंग समक्रमिकता प्रदान करने हेतु होती है। इसमें कहा गया सिग्नल में पिक्चर इंफॉर्मेशन के साथ-साथ सिंक्रोनाइजिंग पल्सेज होती हैं जिनके द्वारा स्कैनिंग बीम रिट्रेस अर्थात फ्लाईबैक का आइडेंटिफिकेशन मतलब पहचान किया जाता है तथा यह रिसीवर की स्कैनिंग रेट को कंट्रोल करती हैं, जिसमें ट्रांसमीटर तथा रिसीवर के स्कैनिंग सिंक्रोनाइज में होती है। अतः पिक्चर सिग्नल तथा ब्लैंकिंग व सिंक पल्सेज मिलकर कंपोजिट वीडियो सिग्नल बनाते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके डायग्राम के बारे में। दोस्तों, ये जो डायग्राम है ये है camera signal for horizontal line, और उसके बाद ये वाला जो डायग्राम है वो है addition of blanking pulses after the horizontal line. और दोस्तों, ये जो नीचे वाला दिया गया है ये है introduction of sync on top of blanking pulses. दोस्तों, ये, ये जो पूरा डायग्राम है वो डायग्राम होगा formation of composite video signal for one line. दोस्तों, अब हम बात करते हैं ट्रांसमीटर के बारे में। इसमें दोस्तों क्या कहा गया है हम आपको बताएंगे। वीडियो सिग्नल को एम्पलीफाई करके तथा सिंक एवं ब्लैंकिंग पल्सेज से मिक्स करके एएम मतलब एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन ट्रांसमीटर को दिया जाता है। वीडियो सिग्नल को एम्पलीफाई करके, जो वीडियो सिग्नल होता है उसको एम्पलीफाई करके तथा सिंक व ब्लैंकिंग पल्सेज से मिक्स करके, जो सिंक तथा ब्लैंकिंग पल्सेज होती हैं उनसे मिक्स करके एएम ट्रांसमीटर को दिया जाता है। आगे कहा गया है ट्रांसमीटर एक साइड बैंड को पूर्णतः तथा दूसरे साइड बैंड का कुछ अंश ट्रांसमिट करता है। जो ट्रांसमीटर होता है वो एक साइड बैंड को पूर्णतः तथा दूसरे साइड बैंड का कुछ अंश ट्रांसमिट करता है, मतलब भेजता है। इस प्रकार का modulation vestigial side band modulation कहलाता है। आगे कहा गया है टीवी सिस्टम का साउंड सेक्शन सेपरेट मतलब पृथक होता है। जो टीवी सिस्टम का साउंड सेक्शन होता है वो पृथक होता है। माइक्रोफोन से प्राप्त ऑडियो सिग्नल को एम्पलीफाई किया जाता है। माइक्रोफोन से जो ऑडियो प्राप्त होती है उसको एम्पलीफाई किया जाता है तथा फिर यह सिग्नल साउंड ट्रांसमीटर के कैरियर को फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेट करते हैं। आगे कहा गया है पिक्चर तथा साउंड ट्रांसमीटर के आउटपुट को कंबाइन करके कॉमन ट्रांसमिटिंग एंटीना सिस्टम को फीड किया जाता है तथा एंटीना इन दोनों सिग्नलों को एक साथ रेडिएट करके अपनी मंजिल की ओर रवाना कर देता है। जो एंटीना होता है वो इन दोनों सिग्नलों को एक साथ रेडिएट मतलब विकिरित करके अपनी मंजिल की ओर रवाना कर देता है।
अब दोस्तों बात करेंगे इसके डायग्राम के बारे में। दोस्तों हम यहाँ से देखते हैं, ये है माइक्रोफोन, फिर साउंड सिग्नल, फिर जाएगा फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन के द्वारा कंबाइंड नेटवर्क, फिर यहाँ से एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन मतलब वीएसबी कंपोजिट वीडियो सिग्नल, ठीक है दोस्तों। फिर यहाँ से ये है ट्रांसमिटिंग एंटीना। दोस्तों ये जो डायग्राम है वो basic concept of transmission of television signal, ये टेलीविज़न सिग्नल का डायग्राम दिया गया है। अब दोस्तों हम बात करते हैं रिसेप्शन के बारे में। रिसेप्शन क्या होता है? रिसीवर पर पिक्चर सिग्नल को डिमॉड्यूलेट तथा एम्पलीफाई करके इसे एक सीआरटी इलेक्ट्रॉन बीम की इंटेंसिटी कंट्रोल तीव्रता नियंत्रक को अप्लाई किया जाता है। इस वेरिंग आइडेंटिसिटी मतलब परिवर्तित तीव्रता की फोकस्ड इलेक्ट्रॉन बीम को स्क्रीन पर डाला जाता है। इलेक्ट्रॉन बीम को वर्टिकल व हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन अर्थात स्कैनिंग ठीक उसी प्रकार किया जाता है जैसा कि ट्रांसमीटर पर किया जाता है, जिससे स्क्रीन की फास्फर कोटिंग की वेरियस पोजीशन पर एक प्रोपोर्शनल ग्लो उत्पन्न होता है। इससे पिक्चर स्क्रीन पर रिप्रोड्यूस मतलब पुनरुत्पादित हो जाती है। दोस्तों इसमें आगे कहा गया है इलेक्ट्रॉन बीम द्वारा पिक्चर रेस्टर को ट्रांसमीटर की कैमरा ट्यूब की इलेक्ट्रॉन बीम के एग्जैक्ट सिंक्रोनाइज्म में स्कैन किया जाता है। अतः सीआरटी, सीआरटी का मतलब होता है कैथोड रे ट्यूब, स्क्रीन के विभिन्न बिंदुओं पर ग्लो की इंटेंसिटी मतलब चमक की तीव्रता कैमरा द्वारा स्कैन की गई पिक्चर के पिक्चर एलिमेंट्स से मैच करती है। बीम स्पॉट द्वारा की गई यह स्कैनिंग इतनी फास्ट होती है कि ह्यूमन आइज स्पॉट को इस मूवमेंट को फॉलो मतलब अनुसरण नहीं कर पाती तथा परसिस्टेंस ऑफ विजन के कारण एक कंटिन्यूअस पिक्चर दिखती हुई प्रतीत होती है। आगे कहा गया है साउंड सिग्नल को रिसीवर के वीडियो डिटेक्टर स्टेज पर अलग करके एफएम डिमॉड्यूलेटर द्वारा डिमॉड्यूलेट तथा एम्पलीफाई करके लाउड स्पीकर में फीड किया जाता है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा consumer electronics का लेसन फोर। तो दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक हमारे telegram channel SBSV एकेडमी को ज्वाइन नहीं किया है वे लोग ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।